Ram Ram. तो आज तुम लोगों को पांच ऐसे फूड के बारे में बताने वाले हैं जो कि तुम्हारी रनिंग में एक्सट्रीम लेवल पे हेल्प करने वाले हैं। उससे पहले सामने जो नंबर आ रहा है इस पे पेमेंट करके स्क्रीनशॉट भेजना है। पेमेंट इसी नंबर पे करना है आपको जो सामने आ रहा है। पाँच सौ रुपये फ़ोन पे या गूगल पे इस नंबर पे पेमेंट करना है। और अब जो नंबर आ रहा है इस पर आपको व्हाट्सएप करना है स्क्रीनशॉट, अपनी पूरी डिटेल, नाम, पता, फ़ोन नंबर तो होगा ही, एज, किस एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो, अभी करंट में क्या आपका वर्कआउट रूटीन है, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे। पांच ऐसे फूड में सबसे पहला फूड है वो है सोयाबीन। सोयाबीन क्यों? सोयाबीन प्रोटीन रिच है और सबसे सस्ता है। डेली तुम्हें कम से कम 30 से 40 ग्राम सोयाबीन जरूर ऐड करना चाहिए। वो सोया बड़ी की बात हम कर रहे हैं, डेली ऐड करना चाहिए। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये है कि अगर तुम डेली प्रोटीन ऐड करोगे तो तुम जो दौड़ते हो अपने शरीर की ऐसी तैसी करा देते हो तो उसको रिपेयर करने के लिए, ठीक है। अब देखो जैसे मान लो ये मसल है मेरी, ठीक है, मेरी तो बनी है, तुम्हारी है कि नहीं, नहीं पता मैं। अब अगर हम इस पर लोड डाल रहे हैं, डम्बल का वेट डाल रहे हैं बीस किलो, ठीक है, तो इसके क्या होते हैं, मसल फाइबर टूटते हैं क्योंकि हमें तोड़ना ही है। अब जब मसल फाइबर टूटते हैं उनको न्यूट्रिशन कौन देता है, उनको दोबारा कौन बनाता है, वो होते हैं अमाइनो एसिड्स, जो कि प्रोटीन के बिल्डिंग ब्लॉक होते हैं। तो जब प्रोटीन खाते हो तो वो बनता है, फाइबर जुड़ते हैं, टूटे होते हैं वो बनते हैं, नए फाइबर बनते हैं और उससे एक मसल तैयार होती है। इसी से मसल का साइज बढ़ता है और साइज ही नहीं, इसी से तुम्हारी बॉडी रिकवर भी होती है। तो सबसे पहली चीज़ है वो है सोयाबीन, जरूर ऐड करो डेली बेसिस पे। दूसरी चीज़ अगर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं तो दूसरी चीज़ है दलिया, प्रोटीन का बढ़िया स्रोत है। दूसरी चीज़ प्रोटीन का स्रोत होने के साथ साथ ये तुम्हें बेहतरीन कॉम्प्लेक्स कार्ब दे रहा है। कॉम्प्लेक्स कार्ब का मतलब यार ये होता है कि जब तुम डेली बेसिस पे कार्बोहाइड्रेट लेते हो इस फॉर्म में तो तुम्हें दिन भर एनर्जी मिलती है। तो रात तुम शाम को रनिंग जा रहे हो, सुबह भी जा रहे हो, दोनों टाइम तुम्हें हेल्प मिलेगी। दूसरी चीज़ ये हो गई, और प्रोटीन की रिक्वायरमेंट नहीं पूरी हो रही है। तीसरी चीज़ हम अगर बात करेंगे तो लोग मेरे पास बहुत उंगली उठाते हैं इस बात के पीछे, लेकिन हम वो ज़रूर बताएंगे, चाहे आप अश्वगंधा ले लो चाहे शिलाजीत ले लो, ये तुम थ्रू आउट योर जर्नी जब तक तुम्हारी रेस हो रही है डेली तुम लिया करो। अश्वगंधा या शिलाजीत दोनों में से कोई भी एक चीज़ लेते हो, ये तुम्हारी बॉडी में इंटरनल जो दिक्कतें हैं ऑर्गन्स उनको रिपेयर करने का काम करती है। साथ साथ इसमें जो विटामिन्स मिनरल्स हैं वो तुम मान लो तुम कोई भी चीज़ फूड खा रहे हो, अब तुम दूध पी रहे हो, डायरेक्ट उससे कैल्शियम थोड़ा ना होता है कि दूध में पूरा ही कैल्शियम है, नहीं, दूध से कैल्शियम निकलता है, आपकी बॉडी निकालती है, तो वो जो निकालने का काम करती है वो ये काम करेगा। साथ ही साथ अगर किसी को नींद में दिक्कत है तो वो तुम्हें स्लीप जो तुम्हारी साइकिल बिगड़ा हुआ है उसको ठीक करने में तुम्हारी हेल्प करेगा। इसलिए तीसरे नंबर का है अश्वगंधा या फिर शिलाजीत। अगर हम चौथी चीज़ की बात करें, जो चौथा अपना फूड आइटम होगा उसकी अगर हम बात करें तो वो है यार अदरक, ठीक है। अब अदरक को इग्नोर कर देते हो तुम लोग, चाय के साथ से पीते हो वो अच्छी बात है। हम ये कहेंगे सुबह जब भी गर्म पानी पीते हो तो एक अदरक का छोटा टुकड़ा या तो चबा के या फिर उसी में गर्म करके डेली पीना चालू कर दो। ये जितनी भी ये ये वाली दिक्कत है ना, लंग्स वाली या फिर गले वाली जितनी भी दिक्कत है, इन्फेक्शन है, वो सारे इन्फेक्शन खत्म हो जाएंगे। इससे यार फ़ायदा यार ये होगा कि तुम्हारे जो इन्फेक्शन हो रहा है जिसकी वजह से तुम्हारा क्या होता है, ब्रीदिंग सही नहीं होती, ठीक है। ब्रीदिंग सही होने का मतलब ये है कि ब्रीदिंग जब तक नहीं सही होगी तब तक तुम्हारी बॉडी को, पूरी बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन सही से होगा नहीं, ठीक है। और साथ ही साथ जब सर्कुलेशन सही नहीं होगा तो हार्ट को पंप ज़्यादा करना पड़ेगा और लोड ज़्यादा आएगा, फिर सांस फूलेगी। तो चौथा फूड क्या है? जिंजर। पांचवी चीज़ है हरी सब्जियाँ। हरी सब्जियों में चाहे पालक ले लो, मेन बेसिकली पालक ही आती है मेन। तो ये पालक क्या करती है, हम डायरेक्ट पालक की बात करें अगर तो आयरन है वो तो अलग चीज़ हो गई, खून बढ़ाने में मदद करेगी ही। लेकिन जो ये ग्रीन वेजिटेबल्स होती है ये तुम्हें करती है यार ये है कि तुम्हें ये सब ऑक्सीजन रिच फूड है, हम अगर सिद्ध शुद्ध भाषा में बताएं इसका मतलब ये है कि तुम्हारी बॉडी को ज़्यादा ऑक्सीजन मिलेगा और इससे फ़ायदा ये होगा कि तुम्हारी बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन बहुत स्मूथ होने लगेगा, तो हर जगह बॉडी के हर पार्ट में ब्लड सही से पहुँचेगा। अब ये नहीं है कि पालक खाने से ही सीधी ये चीज़ें हो जाएंगी, नहीं, हम ये कह रहे हैं छोटी छोटी चीज़ें जब ऐड करोगे तब जाके बड़ा बेनिफिट देखने को मिलेगा। तो ये पांच फूड अपनी डाइट में ज़रूर ऐड करो और एक्सट्रीम रिजल्ट देखोगे नेक्स्ट डे से ही। Ram Ram, जय हिंद।